Hey everybody, welcome back to Bit India channel. नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं about bitcoin current scenario and यहाँ पर क्या-क्या पॉसिबिलिटी हम लोगों को दिख रही है, क्या-क्या होने वाला है मार्केट के अंदर या क्या हो सकता है, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। दोस्तों लास्ट वीडियोस में हम लोगों ने यहाँ पर बात किया था कि बिटकॉइन के यहाँ पर मल्टीपल हेड एंड शोल्डर्स दिख रहे हैं, ब्लड बाथ आने वाले टाइम के अंदर पॉसिबल है जो कि हमें फ्यूचर में देखने को मिले बहुत जल्दी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो तुरंत एक दो दिन के अंदर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हम लोग डेली टाइम फ्रेम या वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से बात कर रहे हैं, तो आने वाले एक डेढ़ महीना या पंद्रह बीस दिन पच्चीस दिन उसमें यहाँ पर लग सकते हैं। हो सकता है कि ये नवंबर के फर्स्ट वीक से हम लोग को यहाँ पर मार्केट के अंदर थोड़ा सा रेड वाला ब्लडी माहौल थोड़ा यहाँ पर देखने को मिले। अभी दोस्तों हम लोग बात करें यहाँ पर जो हमारा हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन रहा था, जिसके बारे में आपके साथ मैंने इस वीडियो में शेयर किया था, तो दोस्तों वो पैटर्न अभी भी है, लेकिन थोड़ा सा वो पैटर्न फॉल्स होते हुए दिख रहा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग डाउन ट्रेंड से या बियर ट्रेंड से बाहर हो चुके हैं। अभी हम लोग बियर ट्रेंड से बाहर नहीं है, अभी भी यहाँ पर मार्केट बियरिश है एंड डाउन ट्रेंड में है। लेकिन जो हेड एंड शोल्डर पैटर्न था उसमें आप देख रहे हैं कि बीटीसी यहाँ पर अब होने को तो यहाँ से ब्रेकआउट हो सकता था, लेकिन बुल्स यहाँ पर थोड़े से स्ट्रॉन्ग हुए और वहाँ पर बाइंग प्रेशर आता रहा। बियर्स भी स्ट्रॉन्ग है, बुल्स भी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन बियर्स ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है रादर देन बुल्स, तभी तो मार्केट डाउन ट्रेंड के अंदर है क्योंकि बियर्स स्ट्रॉन्ग है। एंड इस बीच में मार्केट को सबसे ज़्यादा मैनिपुलेट किया जा रहा है। हम लोगों ने यहाँ पर काफ़ी बार देखा कि बीटीसी आता है, स्ट्रेट फॉरवर्ड डाउन जा रहा है, लेकिन कभी यहाँ पर स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधा जा रहा है, अनएक्सपेक्टेडली स्ट्रेट फॉरवर्ड यहाँ पर कैंडल अप जाती है फिर डाउन आ जाती है, जबकि जो कि बिल्कुल बिल्कुल यहाँ पर एक तरीके से देखा जाए अगर हम छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर ये चीज़ देखेंगे ना तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होगी। अगर आप बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से देखोगे, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के हिसाब से देखोगे, तो काफ़ी हद तक माइंड में यहाँ पर क्लैरिटी बनी रहेगी। तो यहाँ पर हम लोग डेली टाइम फ्रेम पर हैं अभी करंटली, और यहाँ पर देखें तो हेड एंड शोल्डर पैटर्न है वो ऑलमोस्ट यहाँ पर फॉल्स होते दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर हमारा डिसेंडिंग ट्रायंगल यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम में हम लोगों को देखने को मिल रहा है, जिसमें हम लोग देखें तो प्रीवियस सपोर्ट को यहाँ पर अगर हम इस ट्रेंड लाइन के थ्रू देखें तो यहाँ पर हम लोग इस ट्रेंड लाइन से अगेन यहाँ पर रिजेक्ट हो चुके हैं, ठीक है, रिजेक्ट हुए हैं। लेकिन इसी चार्ट को अगर मैं यहाँ पर आपके साथ सेट कर देता हूँ फोर आवर टाइम फ्रेम पर, तो यहाँ पर थोड़ा सा हमारा व्यू एंगल चेंज हो जाएगा। व्यू एंगल दोस्तों चेंज कैसे हो जाएगा, अगर मैं ये सारे पैटर्न यहाँ से जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के ट्रायंगल्स के जो लाइन है अगर मैं इनको यहाँ पर रिमूव कर दूँ तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देखेंगे कि, और यहाँ पर मैं अगर दूसरे यहाँ पर सपोर्ट लगा दूँ तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि हम लोग को यहाँ पर फोर आवर टाइम फ्रेम के अंदर एक असेंडिंग ट्रायंगल देखने को मिल रहा है। यानी कि डेली टाइम फ्रेम में two days weekly time frame में हम लोग को यहाँ पर डिसेंडिंग देखने को मिल रहा है, लेकिन अगर हम फोर आवर टाइम फ्रेम में देखें तो यहाँ पर थोड़ा सा बिटकॉइन जो है अपवर्ड मूवमेंट की तरफ यहाँ तो यहाँ पर हमें जाते देखने को मिल रहा है, जो कि एक थोड़ा सा बुलिश सिनेरियो है। लेकिन स्टिल वॉल्यूम का सीन है दोस्तों, हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर, हालांकि वीकेंड है तो वीकेंड पे वॉल्यूम नहीं होता, लेकिन फिर भी अगर वीकेंड से पहले की बात करें, सत्ताईस तारीख की बात करें, तब से और अभी तक देखें तो वॉल्यूम डिक्लाइनिंग है, ठीक है। यही चीज़ हमें ऑल्ट्स कॉइन के अंदर भी देखने को मिल रही है, जो कि एक बीरिश साइन है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों अगर हम मूविंग एवरेज की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों ये जो ब्लू लाइन आपको दिख रही है, ये है 100 मूविंग एवरेज, यानी 100 डेज़ का मूविंग एवरेज। एंड करंटली यहाँ पर बीटीसी डंप होते हुआ आया एंड अपने मूविंग एवरेज पर यहाँ पर टिका हुआ है। एंड सेम यहीं पर हमारी जो एक ट्रेंड लाइन है, सपोर्टेड ट्रेंड लाइन है, इसके ऊपर यहाँ पर टिका हुआ है। अब दोस्तों करंट सिनेरियो में आपको अगर मैं बताऊँ करीबी से अगर आपको देखना है मार्केट के अंदर क्या हो सकता है एंड क्या होने वाला है, क्योंकि सिचुएशन यहाँ पर कभी भी चेंज हो जाती है। पहली चीज़ दोस्तों यहाँ पर हमारी क्लस्टर एल्गोरिथम इंडिकेटर के अंदर हम लोग यहाँ पर ओवर सोल्ड जोन के अंदर आ चुके हैं फोर आवर टाइम फ्रेम में, ठीक है। इससे अगर थोड़े से आउट होते हैं, आउट होते हुए दिखते हैं एंड उसी के साथ ही साथ हमारा ये जो मूविंग एवरेज है, प्राइस अगर 100 मूविंग एवरेज के ऊपर ही टिका रहता है, है ना, नीचे इसको ब्रेक नहीं कर पाता। एंड ये जो पतला सा आपको मूविंग एवरेज दिख रहा है दोस्तों, जो कैंडल के साथ बिल्कुल साथ साथ चल रहा है, ये है दोस्तों वेटेड मूविंग एवरेज। अगर मैं इसकी सेटिंग ओपन करके दिखाऊँ आपको तो ये कुछ इस तरीके से जो यहाँ पर मैंने सेट किया हुआ है, ये है डब्ल्यू एम ए, जो कि फाइव डेज़ डब्ल्यू एम ए है, यानी कि फाइव डेज़ के वेट के साथ मूविंग एवरेज यहाँ पर हमें ये एस्टिमेट यहाँ पर बता रहा है कि प्राइस जो है अभी करंटली बेरिश में ही है। फोर आवर टाइम के हिसाब से भी हम लोग थोड़ा सा बेरिश हैं कैंडल के हिसाब से, ठीक है। अगर प्राइस यहाँ पर इस five days weighted moving average के ऊपर आ जाती है फोर आवर टाइम फ्रेम में, जिसको आप लोग थोड़ा सा ऑब्जर्व कर सकते हैं, एंड तो वहाँ पर थोड़ा सा मार्केट के अंदर सीन चेंज हो जाता है, हो सकता है मतलब हो सकता है बीटीसी की जो पॉसिबिलिटी हम लोगों को दिख रही है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हमें फोर आवर टाइम फ्रेम में एक असेंडिंग ट्रायंगल देखने को मिल रहा है जो कि एक बुलिश साइन होता है। एंड हो सकता है कि मंडे ट्यूसडे में हम लोगों को Fake Out देखने को मिले, क्योंकि बीटीसी दोस्तों आजकल बहुत ज़्यादा Fake Out कर रहा है। एंड ऐसे ट्रेंड में जहाँ पर मार्केट पहले से ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा डाउन आ चुका है, अगर हम यहाँ पर बात करें दोस्तों मंथली, तो आप देखेंगे ऑलरेडी मार्केट हमारा पहले से काफ़ी ज़्यादा डाउन हो चुका है। ऑल टाइम हाई से बात करें तो ऑलरेडी काफ़ी डाउन है। एंड ऐसे में भी हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं और डाउन जाने के लिए, तो इतनी ईजिली तो डाउन नहीं जाएगा, जाएगा लेकिन इतनी ईजिली डाउन नहीं जाएगा। और ऐसे सिनेरियो में जब मार्केट ऐसी स्टेज में होता है ना, तो ऐसे में काफ़ी सारे फेकआउट्स होते हैं, क्योंकि मार्केट के पास गुंजाइश कम होती है नीचे जाने की एंड ऊपर जाने की भी। तो ऐसे में बुल्स और बियर की जो फाइट होती है उसके अंदर जो मैनिपुलेटर्स होते हैं वो मार्केट को बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करते हैं, जैसे कि बड़े बड़े एक्सचेंजेस एंड जिनके पास बहुत ज़्यादा बिटकॉइन की सप्लाई होती है वैसे वेल्स। तो यहाँ पर मैंने इसको वापस से वन डे टाइम फ्रेम के हिसाब से सेट कर दिया है। अगर हम वन डे टाइम फ्रेम के हिसाब से इस असेंडिंग ट्रायंगल को देखते हैं तो दोस्तों ये कुछ इस तरीके का दिखता है, लेकिन वन डे टाइम फ्रेम के हिसाब से स्टिल काफ़ी ज़्यादा बीरिश मुझे बीटीसी यहाँ पर दिख रहा है। वो दोस्तों यहाँ पर क्यों है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि जो मूविंग एवरेज है वो कैंडल के ऊपर आ चुके हैं बिल्कुल, एंड जो हमारा five days weighted moving average है वो भी कैंडल के बिल्कुल ऊपर है। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों ये अभी मुझे पॉसिबिलिटी दिख रही है कि शॉर्ट टाइम में हम लोग एक बार फिर से शायद रिटेस्ट कर सकते हैं उन्नीस हज़ार आठ सौ डॉलर को। अगर हम फोर आवर टाइम फ्रेम के हिसाब से देखें दोस्तों तो यहाँ पर हमें एक पॉसिबिलिटी मुझे और दिख रही है। अगर मैं रेक्टेंगल यहाँ पर इसको हाईलाइट कर देता हूँ तो हमारा जो हमारा जो दोस्तों लिक्विडिटी वाला एरिया है ना करंटली, वो यहाँ पर हमारा करंटली ऑलमोस्ट अराउंड ये वाला एरिया है। तो अगर ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट के अंदर अगर बीटीसी थोड़ा सा बुलिश होता है एक दो दिन में, यानी कि मंडे तक, और हमारा जो फोर आवर टाइम फ्रेम के हिसाब से ये जो मूविंग एवरेज है five days weighted moving average, इसके ऊपर प्राइस आ जाता है, या फिर थर्टी मूविंग एवरेज के ऊपर भी आ जाता है, या twenty one days moving average E M A के ऊपर भी आ जाता है प्राइस, तो यहाँ पर क्या सिनेरियो यहाँ पर हो सकता है, यहाँ पर ये सिनेरियो हो सकता है कि बिटकॉइन यहाँ पर लिक्विडिटी ग्रैब करने के लिए ऊपर जाए एंड इस एरिया पर आकर लोगों को ये बुलिश कर दें। तो जब बीटीसी ऐसा करता है, जब जब बीटीसी मार्केट को बुलिश करता है, क्योंकि अभी हम लोग एक डाउन ट्रेंड में हैं, हम लोग डाउन ट्रेंड में हैं, यहाँ पर मैं अगर वापस से ट्रेंड लाइन को चालू कर दूँ तो हम लोग अभी एक डाउन ट्रेंड में हैं और इसको ब्रेक करने के बाद पॉसिबली है कि यहाँ पर Fake Out करने के बाद बीटीसी अगेन डाउन जाने की भी एक पॉसिबिलिटी यहाँ पर रखता है, जो कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर यानी कि अक्टूबर के लास्ट वीक या नवंबर के फर्स्ट वीक तक हम लोगों को ये एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट है ना जो डंप काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों ये जो सिनेरियो है इसके ऊपर थोड़ा सा मुझे यहाँ पर आ, लग रहा है कि हम लोग लिक्विडिटी ग्रैब करने के लिए एक बार Fake Out यहाँ पर दे सकते हैं, क्योंकि बार बार बीटीसी Fake Out दे रहा है, तो ये पॉसिबिलिटी स्टिल पॉसिबल है अनटिल एंड अनलेस जब तक हम यहाँ पर हंड्रेड ई एम ए के ऊपर हैं। अगर हम हम लोग हंड्रेड ई एम ए को ब्रेक कर देते हैं ना तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी नीचे जाने की ज़्यादा हो जाती है। एंड अगर हम ब्रेक नहीं कर पाते, मंडे तक भी इसके ऊपर यहाँ पर टिके रहते हैं, तो समझ लीजिए कि हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं। और जिन लोगों ने यहाँ पर शॉर्ट की पोजीशन ओपन ले रखी है वो थोड़ा सा थोड़ा सा यहाँ पर प्रिकॉशंस ले लेना, ठीक है, एंड स्टॉप लॉस लगा कर अपने चलिएगा थोड़े से। एंड इन दिनों में दोस्तों ज़्यादा लेवरेज के साथ या ज़्यादा मार्जिन के साथ आप लोग ट्रेडिंग मत करिए। मेरी सजेशन जो यहाँ पर है वो आपके लिए यही रहेगी कि ज़्यादा मार्जिन के साथ ज़्यादा लेवरेज के साथ ट्रेडिंग नहीं करिए। अगर दोस्तों यहाँ पर हम लोग वॉल्यूम प्रोफाइल इंडिकेटर के हिसाब से भी यहाँ पर देखें कि हमारा बेस्ट यहाँ पर लिक्विडिटी वाला एरिया कौन सा है, तो हम लोग इसको भी यहाँ पर देख लेते हैं। पिछले कुछ दिनों से हम लोग यहाँ से लेके यहाँ तक का एरिया देख लेते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं जब से बीटीसी डंप हुआ है तब से लेके अभी तक का, ठीक है। तो यहाँ पर हमें थोड़ा एक एस्टिमेट मिल जाएगा कि लॉन्ग टर्म टाइम फ्रेम में जो हमारा मेजर वॉल्यूम वाला एरिया है वो कौन सा है, ठीक है। अभी हम देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर कि हम लोग पॉइंट ऑफ कंट्रोल जो हमारा सेंट्रल वॉल्यूम वाला जहाँ पर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम रहा है पिछले दिनों में, जून से लेके अभी तक का जो हमने यहाँ पर हम लोग काउंट कर रहे हैं, उस हिसाब से हमारा जो central point of control area है दोस्तों वो ये वाला है, ठीक है। यानी कि इस एरिया पर काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस है करंटली, हम लोग उसको ब्रेक कर चुके हैं, ठीक है। तो उसको ब्रेक करना यानी कि जहाँ पर हमारा ये जो ट्रेंड लाइन आ रही है इसको ब्रेक करना थोड़ा सा ईजी नहीं है, लेकिन मैनिपुलेशन में दोस्तों कुछ भी पॉसिबल है, ठीक है। मैनिपुलेशन में अगर विक जाती है ना तो वेल्स ये भी कर सकते हैं। और हमारा जो यहाँ पर हम लोगों ने रेक्टेंगल यहाँ पर लगाया है इसी के पास ही हमारा वॉल्यूम प्रोफाइल एरिया के हिसाब से हमारा हायर लिक्विडिटी एरिया यहाँ पर आ रहा है। तो maximum to maximum current scenario में मुझे दोस्तों यही पॉसिबिलिटी दिखती है कि अगर एक बार और चांस हुआ तो एक बार लिक्विडिटी लेने के लिए Fake Out हो सकता है और उसके बाद हम लोग डंप देख सकते हैं आ, कुछ इस तरीके से। तो ये चीज़ पॉसिबिलिटी होती है और इन चीज़ों को जो मैंने आपको भी बताई है इनको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, आप लोग थोड़ा चेक करते रहिए। जो मूविंग इंडिकेटर्स हैं दोस्तों आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हेल्प करेंगे। सो स्टिल मुझे लगता है अभी मंडे संडे तक थोड़ा सा सीन ऐसे ही चलेगा और अगर हम ये लोग ये ब्रेक कर देते हैं ना थोड़ा हंड्रेड मूविंग एवरेज तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर नहीं ब्रेक कर पाते हैं और हम लोग इस वाले five days weighted moving average के ऊपर आ जाते हैं तो वहाँ पर अपनी शॉर्ट पोजीशन को थोड़ा सा प्रिकॉशंस में ले लेना एंड हो सके तो आ, सही मौका देखकर थोड़ा सा आउट होने की कोशिश करना, ठीक है। बाकी थोड़ा सा रिस्की है अभी गेम क्योंकि मार्केट डबल साइडेड है इस समय, तो थोड़ा सा आ, थोड़ा सा सब थोड़ा सा उसके साथ चलना पड़ेगा आपको सेफ्टी के साथ, ठीक है। तो इन चीज़ों पर आप लोग ध्यान रखिएगा। सो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतना ही है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये थोड़ा बहुत समझ में आया है। अगर वीडियो पसंद आया है दोस्तों तो वीडियो को दोस्तों लाइक ज़रूर दबाइएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है एंड सिंपल है लाइक करना वीडियो को। सो यार जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए दोस्तों bye bye, take care and see you soon.